Student go में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज का टॉपिक। हेलो फ्रेंड्स, हमारे आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं बीए के बाद आगे क्या करें। बहुत से लोगों के माइंड में ये सवाल आता है बीए करने के बाद कि बीए के आगे हमें और कौन से कोर्स करने चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम इसी क्वेश्चन का आंसर आप सभी को देने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसमें हम जानेंगे कि बीए करने के बाद हमारे पास क्या-क्या करियर ऑप्शन होते हैं, जिनमें से हम अपने किसी भी मनपसंद करियर ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है, बीए एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, जिसे कि बैचलर ऑफ आर्ट्स भी कहा जाता है। बीए एक ऐसी डिग्री है जिसे Canada, Japan, Philippines, Thailand, Ireland, United Kingdom, South Korea, the United States और भी ऐसे कई सारे जगह हैं जहां पर बीए को काफ़ी अच्छा डिग्री माना जाता है। बीए करने के बाद आपके पास करियर अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, जैसे कि diploma course, cultural organisations, environmental protection, film and television, foreign affairs, politics, public affairs, social service. तो ये सारे आपके पास कई सारे अवसर हैं जिसमें आप अपना करियर बना सकते हैं। कुछ लोग बीए को बहुत छोटा कोर्स मानते हैं, बट रियलिटी में बीए ही एक ऐसा ऑप्शन है जिसे करने के बाद आपको कई रास्ते मिलते हैं चूज़ करने को। सो फ्रेंड्स, बीए के बाद बहुत से ऑप्शन हैं आपके पास जिससे आप अपना करियर बना सकते हैं और आगे की पढ़ाई भी जारी रख सकते हैं। आप चाहें तो अंडर ग्रेजुएट के बाद आप पोस्ट ग्रेजुएशन की तैयारी भी कर सकते हैं, जिससे आपकी स्टडी चलती रहेगी। आप पीजी कोर्स प्राइवेट भी कर सकते हैं, साथ ही कोई प्राइवेट जॉब कर सकते हैं और गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने वाले हैं स्पोर्ट्स में करियर किस प्रकार बना सकते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप बीपीईडी कर सकते हैं। बीपीईडी की जो फुल फॉर्म है ये है बैचलर ऑफ फिजिक्स एजुकेशन। ये कोर्स आप कर सकते हैं। ये फिजिकल स्टूडेंट के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि बीपीईडी के बाद आप स्कूल लेवल के लिए तैयार हो जाते हैं, जिससे आपको जॉब मिलने में आसानी होती है। आज के टाइम में स्पोर्ट्स को बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, तो अगर आपका इंटरेस्ट स्पोर्ट्स में है तो आप इस कोर्स को भी कर सकते हैं। अगर आपका लॉ में इंटरेस्ट है तो आप बीए के बाद बीए एलएलबी कर सकते हैं, जो कि दो साल का कोर्स होता है। एलएलबी करना एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन समझा जाता है। बीए एलएलबी करके आप किसी भी कोर्ट में जॉब हासिल कर सकते हैं। अगर आपका इंटरेस्ट पॉलिटिक्स में है तो आप पॉलिटिशियन बन सकते हैं। बीए में अगर आपके पास पॉलिटिकल साइंस है तो आपको पॉलिटिकल जो लैंग्वेज है इसे समझने में बहुत ही आसानी होगी। आगे हम बात करते हैं हॉबी कोर्स के बारे में। अगर आपको कुछ करना अच्छा लगता है, जैसे कि पेंटिंग, ड्राइंग, फोटोग्राफी, एक्टिंग, मतलब जो भी आपकी हॉबी हो, तो आप अपने हॉबी को भी पूरा कर सकते हैं। आज के टाइम में कोई भी काम छोटा नहीं होता है, इसलिए आप अपने हॉबी को भी अपना करियर ऑप्शन बना सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं डिप्लोमा कोर्स के बारे में। तो डिप्लोमा कोर्स के अंदर कई सारे ऑप्शन हैं जिसे चूज़ करके आप आगे अपना करियर बना सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है फिल्म मेकिंग का।
दूसरा ऑप्शन है मास कम्युनिकेशन का, तीसरा है एनिमेशन और फिर आता है फैशन। जिनका इंटरेस्ट फैशन में है वो इस डिप्लोमा कोर्स को कर सकते हैं। फिर आता है हेयर स्टाइलिस्ट, ये भी आजकल काफ़ी ट्रेंड में है। अगर आपको इसमें थोड़ा भी इंटरेस्ट है तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। फिर आता है PGDCA, ये है post graduate diploma in computer application. और इसके बाद जो लास्ट है ये है डिजिटल मार्केटिंग, जो कि आजकल बहुत ही फेमस है। तो इनमें से आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से कोई सा भी डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं सरकारी और प्राइवेट जॉब की तैयारी के बारे में। जब आप बीए कर लेते हैं उसके बाद आप चाहें तो सरकारी नौकरी की भी तैयारी कर सकते हैं या फिर प्राइवेट नौकरी भी कर सकते हैं। आफ्टर बीए आप जॉब्स की तैयारी कर सकते हैं, सिविल सर्विस की तैयारी बीए के बाद कर सकते हैं, क्योंकि सिविल सर्विस के लिए ग्रेजुएशन कंप्लीट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही आप प्राइवेट जॉब भी कर सकते हैं। सिविल सर्विस में आईएएस की तैयारी कर सकते हैं आप, यानी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। उसके बाद आईपीएस की तैयारी कर सकते हैं, इंडियन पुलिस सर्विस, या फिर आईएफएस की तैयारी कर सकते हैं, इंडियन फॉरेन सर्विस। इसके बाद हम बात करते हैं जर्नलिस्ट के बारे में। आप बीए के बाद जर्नलिस्ट का कोर्स करके जर्नलिस्ट भी बन सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आपके पास बहुत सारे करियर ऑप्शंस होते हैं बीए करने के बाद। इतने करियर ऑप्शंस आपको किसी और कोर्स को करने के बाद नहीं मिलते हैं जितना कि बीए में मिल जाता है। बीए कोर्स को करने के बाद आप जिस फील्ड में चाहें उस फील्ड में जा सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं टीचर के बारे में। आप बीए के बाद टीचिंग कोर्स कर सकते हैं और एग्ज़ाम क्लियर करके टीचर की जॉब लग जाएगी आपकी। आफ्टर बीए आप स्कूल में टीचर बन सकते हैं। इसके बाद आता है सोशल वर्कर। आप बीए के बाद सोशल वर्कर भी बन सकते हैं। सोशल वर्कर आप गवर्नमेंट भी बन सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो प्राइवेट सोशल वर्कर भी बन सकते हैं। आगे हम बात करते हैं एडवाइज़र की। आप एडवाइज़र भी बन सकते हैं अगर आपके पास दूसरों को मोटिवेट करने की एक अच्छी खूबी है तो आप एक अच्छे सलाहकार भी बन सकते हैं। तो इतने सारे ऑप्शन हैं आपके पास बीए करने के बाद। बीए के बाद आपको कई तरह के ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें से आपको चूज़ करना है कि आपको क्या करना है, आपको किसमें इंटरेस्ट है। जिसमें आपका इंटरेस्ट हो आप उसी लाइन को चुनिए। बीए के बाद आपकी कहीं पर भी प्राइवेट जॉब लग सकती है और अगर आप चाहें तो गवर्नमेंट जॉब के लिए एग्ज़ाम दे करके गवर्नमेंट जॉब भी पा सकते हैं। इसलिए बीए को यूजलेस नहीं समझना चाहिए, क्योंकि इसके बाद आपके पास बहुत सारे करियर ऑप्शंस होते हैं। बीए के बाद आपको जितने ऑप्शंस मिलते हैं उतने किसी भी कोर्स में नहीं मिलते हैं। सो दोस्तों, कैसा लगा आज का वीडियो? प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। और यदि आपको अभी भी कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। Thank you so much for watching this video.